Hello friends, आज़ की वीडियो में एक बाल फिर स्च पासवार था friends पिछली वीडियो में हमने हमारा जो uses देखा था वो था what goes to मतलब क्या जाता है या फिर जैसे examples में बोले तो पूछने में क्या जाता है हा plant कहने में क्या जाता है ऐसे related हमने uses को पढ़ा था friends आज की वीडियों हम देखेंगे friends हमारा next uses जो की है uses of अब आगे से ऐसा जैसे अब आगे से मैं तुम्हें कभी call नहीं करूंगा अब आगे से मुझसे कुछ मत छुपाना, आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए से related हम sentence को आज हम लगाएंगे friends English में convert करेंगे हमारे daily life की uses बोलने वाले sentence है friends तो यह बहुत important है ठीक है आगे से समझते हैं अब आगे से ऐसा मतलब from now onwards ठीक है from now onwards अब आगे से ऐसा ठीक है, इसको लगाएंगे plus हमारा जो next sentence रहेगा हम उसको use करेंगे ठीक है, क्या है यहाँ पे अब आगे से तो from now onwards from now onwards ठीक है, अब आगे से मैं तुम्हें कभी call नहीं करूंगा हमारा कौन सा है future indefinite का, ठीक है कौन सा है negative sentence तो यहाँ पे क्या होता था, I will कभी नहीं का never ठीक है, never I will never call you, ठीक है from now onwards, I will never call you, अब आगे से मैं तुम्हें कभी call नहीं करूंगा ठीक है friends, I hope कि आपको समझ में आगया होगा आए निक्स देखते हैं, यहाँ पे क्या है अब आगे से, तो मतलब from now onwards from now onwards आगे से मुझसे कुछ मत चुपाना, ठीक है from now onwards do not do not hide me anything यहाँ पे क्या है, हमारा from now onwards, उसके बाद हमारा sentence from now onwards, फिर हमारा sentence यहाँ पर भी सेम वही रहेगा from now, from now it should from now onwards onwards, ठीक है from now onwards it should not happen आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है फ्रेंट्स, I hope कि आपको समझ में आगे होगा यह sentence, यह uses लगाना, I hope कि आपको सब clear होगा होगा, अगर नहीं clear है, तो आप 4-5 examples अपने मन से लगाईए, वापिस से इसको try करिए, फ्रेंट्स, आपको पूरा clear हो जाएगा, ठीक है वीडियो चलागा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, फ्रेंट्स, नए हदो चैनल को जरू सब्सक्राब करिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यो फ्रेंट्स